पिर भाफ आने लगता है लो मुबाइल में आप देखिए यह वी ना बात देखिए यह वी ना बात परफेक्ट यह जैसा चाहिए सब्जी वैसा बनके तयार है तो रोग जाओ बहुत हुआ बहुत हुआ अब ऐसे नहीं चलेगा अब ऐसे चलेगा क्या बना रही हो मुमी क्या करें कि दो घुखि ले लिए है और इसको इस तुकरे में आइसे असे करके तुकरा में अच्छे से धो लिये हैं और किसी क्ई को गोओर रनी नहीं पसंद आता है तो यह क्या करके नौर्मल पानी में थोड़ी जग डाल के उसमें आधा घंटा के लिए इसको छोड़ तो इसमेल हद तक कम हो जाता है तो ये दो गोभी है मीडियम साइज का ये वीडियो को बहुत इंतजार थो हाँ हाँ बहुत लोगों ने डिमांड किया था और ये आलू है चार आलू है उसको हम मीडियम साइज काट लिए है उबला आलू है ये उबालू यह है by इसके लिए हम मसाले बता दें कि क्या भाना कितना डालना ओढाए अब इसके लिए मसाला में यह डिल्ल चम्छी धनिया पाउड़र है आधी चम tö Information मिर्ची है आधी चमच अल्दी है एक चोथा यह जीरा पाउडर है आप मिर्ची अपने अउसार ले लिजेगा जितना पसंद ही सबको मिला लेका हम इसमें थोड़ी पानी डालके इसको फुलने को रख देंगे फुलने के लिए छोड़ेंगे हम अब हम सबजी बनाना सुरूर करते हैं इसके लिए हम क्या की हैं कढ़ाई में दो-तीन चमज तेल हम गरम कर लिए हैं इसमें सबसे पहले हम यह गोवी को डालके हम भूनेंगे इसको चलाते हिए हम लगतार चलाएंगे और फेरी आप बच जले नहीं हम भूनेंगे इसको अब देखिए यह भून गया है हलका हलका लाल हो गया है इसपोट आगया है सारे गोवी पर अब यहां हम क्या करेंगे थोड़ी सा नमक डाल देंगे ताकि सॉफ्ट हो जाए बिल्कुल दो-पिंच नमक डालिए और यहां थोड़ी सा हल्दी डालेंगे देखिए एक चौथाई चम्मत हम हल्दी डालें ताकि यह सॉफ्ट होकर और अच्छे से भून जाए तब ही तो नमक डालेगा तो पानी मतलब आएगा तर्चा से भूनेगा अब यह भून गया है हम यहां क्या करेंगे कि आलू जाल देंगे कि आनी जाए spend two cents निए ने चे पिशाइक के साथ भूं जाए कि अब अब है कि आलू डालेंगे आलि पर भी सी के साथ बस ठोड़ी देर के लिए मिपोल द treaty अगर बस एक निय स्कों के हम यह सको बिंके अब दितशेज को भीद रख साब्षी और ने यह challenged is अब देखिए लगभग गरम भी हो गया है अब देखिए कुछ खरे मसाले हैं जैसे जीरा है और लाइची है लॉंग है जो भी आपके घर में उपलब धो और डाल दीजिए अब देखिए मसाले को तो जलाना नहीं है जीरा फूल गया है उतना काफी है अब इसे हम इसको गॉल्डन ब्राउन होने तख भूनेंगे चाज को देखिए यह प्याज तयार हो गया है ऐसे ही चाहिए देखिए प्याज पर्फेक्ट भूनना चाहिए नहीं तो अगर यह च्छान रहा तो फिर तो प्र्यम मीधड़ा सिक जाए चासी अची अच्छपन पछिए अनुछ जाबार को तक्र जाया सकते हैं यहां नो qa tell one दाल में दो दू ने स्फुखनें अग्हा लोग दो डुखने रानकों संतने कि दो पूल देज राइएं गान ऑर पा में इसको लाइगे तो उस अंसार हम दाले हैं अब इसको अच्छी तरह भूना है ताकि प्याज अच्छी तरह गल जाया भून जाए मसाला अब ढग ढग के हम इसको इसको हम भूनेंगे देखिए मसाला भून गया है हम देखिए कल्छुल से अच्छा प्याज को कुचलते हुए चलाए है देखिए प्याज भी गल गया है तेला लग हो गया है और हम कहेंगे कि आप लोग जरूरी सब्जी को ट्राई करिएगा क्योंकि बहुत टेस्टी बनता है हमारे परिवार को खुद पसंद है अब दखिए इसमें हम सब सब्जी को डालेंगे अब इसको चला लेंगे अच्छी तरह मसाला भून गया है अलू भी तयार है है अब इसमें कुछ जादा करना नहीं है बस इसको थोड़ी सा चला के हम इसमें अपने स्वाद अंसार पानी डालेंगे अपन ग्रेवी बना रहे तो पसंद है तो थोड़ी कम पानी डाले इस में रवी चाहिए तो फड़ी से को अब बिना पकी की ता अच्छा लेगे लागा है लागाना एंब इसमें तेज आत को है इसलेगा पना पानी उखना है और नहीं कुछ करना है अब इसमें घरमम आदि चमच गरम मसाला है इसको भी हम डाल देंगे अच्छी तरह मी डा लेंगे इसको अंग… वहागा थोड़ी से हलका पानि और डाल दें… यहां.. बस इसको तेजू आच पर बस एक सीतिया जाये और बंद कर देना है तब इसको बंद कर देंगे अब फिर हम मिलते हैं एक सीटी आ जाए तो खोलने के बाद अब देखिए सब्जी बन के तयार है फूल आच पर एक सीटी इसको लगाए है अब प्रेसर भी खतम है हम बंद कर दिये थे होड़ा से ठंडा हो गया है हां हां प्रेसर खोलने तक तो चाहिए है फिर भाफ आने ल फिर हम कहेंगे आप लोग से की जरूर ट्राइ करिये और हमको लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगर कोई कमी है ओभी बताईएगा अगर कोई कमी है ओभी बताईएगा ओई कमी कैसे हो सकती है ममी जखका सब्जी दिख रही है स्वाद आ जाना इसको खागे तो ममी कर नहीं had a kind of remote कीतेब मेश के मुद्द लएक कि खाना five हाउ हाउ मže करू टेस्टींहां हाउ हाä तेस्ट करो तुमको त्टिस्ट करना बहुत पसंद है चलो किया जाए ढिआ टेस्ट गर रहा हूं मम्मीया सब्सब्स हबोधा आपके देखो सब्जी एक नंबर को रोटी के साथ काते हूं में गिर गया यह आ गया मस्त इसी रोटी के साथ परफेक्ट मिर्चे सब कुछ परफेक्ट मिर्चे सब कुछ परफेक्ट सूखा वाला बनाती हूं मैं उससे ज्यादा मज़ेदार है यह तो रोज नहीं बना सकते ना मैं एक बर एक बार रयादए मैं बड़े पार्ट defines stretch में बनाई यह ऌ मैं नकिन दाल नहीं बनाया है सिर्ट उससी साफ से वम बनाये हूं सब्णाओ excited अब मुड़ा आता है चावलगा पूरी किसाद भी बहुत अच्छा लगता है लेटी नहीं बनाया है अफुरी गर्मी बहुत है चावलगा साथ तो मजा आने वाला है देख के बहुत अच्छी लगए सब्जी वी देख के समझ में आजाता है ना कि एक गोवी देलेता हूं मे दोसोती हम अच्छा कवना दाओ अ फिर विल्ने लगा पहले तो इस माउसा में गोवी कहां मिलता था का आत्यों स्टोरीज में रखते हैं न वह हम पहले मुल्दागा स्टाइब था ने लिगन फिर भी अच्छी में तर थैक ड़ अपने जा रहा हूं अश्य ने की खाने ज यही बात यही बात मम्मी यही बात चावल रियल किंग है मम्मी चावल असली जोर है ना सब्जी का तो रुक जाओ बहुत हुआ है बहुत हुआ अब ऐसे नहीं चलेगा अब ऐसे चलेगा इसको जाओ रखता हूँ इसको जिज़र अब तो ठीक है लेकि पानी लेकर नहीं बैखते हैं तो मम्मी यार पानी लाना पड़ेगा भूले खाले तो हूं जल्दी दिल्याओंगा लादे जाओ देना तो अब मम्मी लेकर सही में सही बता रहे आपको चावा के साथ नहीं क्या ब्रिल्लियंट लग रहा है यह तो पुरी के साथ चाओं के साथ नहीं अच्छा लगेगा है तो मेरे जिस्ट्रे भाई उनको मैं रेकमेंड करता हूं कूकर बनाओ ना बहुत जल्दी बनता है और अच्छ पसंद लाता है ग्रेवाला के सब्धियों को कूकर का बहुत पसंद है हम्म एक बार क्या हुआ मैं आलू समझके आखरी कौर के लिए सोचा कि आलू है तो बचा कर रखा आखरी कौर खांगों बढ़िया साथ चावाज का नेरा समंभी हो मेर को इतना बुरा रगा कि मैं क्या बता हूं मस्ट और जदी चान तो इस है परफेक्ट परफेक्ट